Welcome to my channel all world tasty food. Tasty food में आज हम बना रहे हैं अंडे की भुजिया। ये बहुत ही यूनिक तरीके से बनाया है हमने और बहुत ही अलग बनाया। टेस्ट इसका तो एक नंबर है। चलते हैं हम जल्दी से इसे बनाते हैं। हम लेंगे 4 उबले हुए अंडे, ये मैंने पहले से उबाल लिया। अब इसकी हम गोली गोली पीसेस काट लेंगे जल्दी जल्दी फटाफट, और ये बहुत जल्दी बनता है। एक बार आप अपने घर में बनाइए और मस्त इंजॉय करिए। इसके बाद हम लेंगे अपने प्याज को। मैंने 2 प्याज लिया मीडियम साइज, 3 हरी मिर्च ली है और लहसुन की कलियां ली है 6 से 7। इसे हम बारीक बारीक काट लेंगे और इसमें डाल देंगे 1 चम्मच ज़ीरा और थोड़े से कड़ी पत्ते, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और 2 टमाटर लेंगे, इसे भी हम बारीक बारीक काट लेंगे। अब जल्दी से हम अपने पैन को रख देंगे गर्म होने के लिए। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल में इसे बनाइए, बहुत टेस्टी बनता है। जब तेल गर्म हो जाए अच्छे से फिर हम डाल देंगे अपने कटी हुई प्याज को। डाल के अच्छे से हमें इसे चलाना है। इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, पहले इसे हल्का सा सॉफ्ट करना है। जब ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे, बहुत ज़्यादा नमक खाने को ख़राब कर देता है। या फिर आप पहले थोड़ा डाल लीजिए, बाद में चेक करके फिर और बढ़ा दीजिए। ये होती है बात। अब हम इसे अच्छे से चलाएंगे। हल्का सा जब ये सॉफ्ट होने लगे और इसका कलर चेंज होने लगे फिर हम डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर 1 चम्मच से थोड़ा सा कम डालेंगे, और गरम मसाला और धनिया पाउडर तीनों हमें बराबर डालना है। डालकर हम इसे अच्छे से फिर से चलाएंगे ताकि हमारा मसाला तेल में अच्छे से पक जाए और इसका फ्लेवर चेंज हो जाए। इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। जब ये अच्छे से लाल हो जाए फिर हम डाल देंगे अपना कटा हुआ टमाटर। टमाटर डालकर हम इसे जल्दी से फटाफट चलाएंगे क्योंकि छींटे बहुत सारी उड़ने लगती हैं। बराबर से चलाकर हम इस पर लगा देंगे 5 मिनट के लिए ढक्कन। ढक्कन लगाने से हमारे टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे और बहुत ही जल्दी से गल जाएंगे। अब हम अपने ढक्कन को खोलेंगे। हमारे टमाटर तो सॉफ्ट हो चुके हैं, लेकिन इसे मिक्स करने के लिए मेन ट्विस्ट करते हैं। हम लेंगे एक पोटैटो मैशर, इसे अच्छे से हम मैश करेंगे। इससे टमाटर हमारे बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। अक्सर ऐसा होता है कि बच्चे प्याज और टमाटर अलग से निकालने लगते हैं, इससे तो उनको पता भी नहीं चलेगा कि इसमें क्या क्या है। अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डालकर इसे अच्छे से चलाएंगे क्योंकि इसे साथ में पकना भी फिर से बहुत ज़रूरी है। इसमें आप डालेंगे 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च डालकर हम इसे अच्छे से चलाएंगे ताकि ये भी अच्छे से मिक्स हो जाए और तेज़ आंच पे हम इसे लाल भी करते रहेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मेन ट्विस्ट, क्योंकि हमने तीखा किया है। अब इसमें डाल देंगे हम 1 चम्मच चीनी। इसे डालने से हमारा टेस्ट और भी बढ़ जाता है और ये और भी टेस्टी बन जाता है। फटाफट इसे हम चलाएंगे।
पर इससे पहले हम 2 मिनट के लिए इसे बंद कर देंगे। 2 मिनट के लिए ही बंद करना है, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं करना है। 2 मिनट के बाद हम जब खोलेंगे तो ये बहुत ही अच्छी खुशबू के साथ हमारा तैयार हो रहा है। अब हम इसमें डालेंगे 1 कटोरी हरी धनिया के बारीक कटे हुए पत्ते। इसे भी डालकर हम अच्छे से चला देंगे ताकि जल्दी जल्दी सारा मिक्स हो जाए और फटाफट हम खाने के लिए रेडी कर दें। ये हो गया मसाला हमारा रेडी। इसे हम साइड में कर देंगे पैन में और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे घी। घी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और फ्लेवर भी। इसके ऊपर हम डालेंगे सारे अंडे। घी में अंडे को थोड़ा सा लाल करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, फ्लेवर के लिए थोड़ा सा ही लाल करना है। 2 से 3 बार हम चलाकर लाल करेंगे, नहीं तो अंडे टूटने लगेंगे। उसके बाद हम मिक्स कर देंगे सारे मसाले में। अब आप आंच को फुल करिए और फटाफट जल्दी जल्दी मिक्स करिए और इसे साथ साथ लाल करिए, क्योंकि ये हो रहा है हमारा टेस्टी टेस्टी अंडा तैयार। ये हो गया मिक्स अच्छे से। अब इसे हम 1 मिनट के लिए ढक देते हैं ताकि इसका फ्लेवर आ जाए। और फिर अब 1 मिनट के बाद हम गैस को भी बंद कर देंगे और इसे पैन को भी उतार लेंगे। चलते हैं हम इसे सर्व करते हैं। ये बहुत ही टेस्टी तैयार हो गया। आप इसे नाश्ते में भी बना सकते हैं या फिर दाल के साथ बना के इंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बना है। अब एक बार बनाइए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये कैसा लगा। और सब्सक्राइब करना ना भूलें।